कृष्णानगर नाम के एक गांव में गुरुनाथ नाम का एक आदमी था। उसे खीर बहुत पसंद था। हर दिन अगर उसकी माँ से खीर बनवा कर नहीं खाता था तो वो रात को सो भी नहीं पाता था। एक दिन उसकी माँ, रे ऐसे दिन में तीनों बार खीर खाते रहोगे तो शुगर के मारे ऊपर चले जाओगे। पागल, अब से मैं तुम्हें हफ्ते में एक ही बार खीर बनाकर दूंगी। अगर किचकिच किया तो चुटका लगा दूंगी। इसकी वजह से गुरुनाथ समझ नहीं पाया कि क्या करे और दुखी होकर जब जा रहा था,
वाह, कोई एकदम स्वादिष्ट खीर बनाया लगता है, उसे ना खाया तो जीना ही बेकार है।
सोचा, फिर चुपचाप उनके घर में घुसकर सारा खीर खा गया। फिर जब घर वाले ने देखा तो हैरान रह गए। इसी तरह हर दिन किसी न किसी के घर से खीर चुराकर खा लेता था। एक बार उस गांव में कुछ महिलाओं ने भूख हड़ताल किया। वहां kheer chor को पकड़ो ऐसा बैनर भी लगाया गया था। एक औरत पकड़ो पकड़ो kheer chor को पकड़ो यूं कहती तो बाकी सभी मिलकर पकड़ो पकड़ो kheer chor को पकड़ो यूं नारा लगाने लगे। एक औरत शर्म करो शर्म करो बोलते ही बाकी सब पुलिस वाले kheer chor को ना पकड़कर शर्म करो पुकारने लगे। इतने में एक पुलिस जीप वहां आकर रुकी। उसमें से उतरकर एसआई
ये क्या न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हो? हम पर यूं आरोप लगाकर हमें शर्मिंदा क्यों कर रहे हो?
कहा, एक औरत गुस्से में, तो और क्या करे सर, उस kheer chor को आप कब पकड़ोगे? आपको जितनी भी बार कंप्लेन दे उसका कोई फायदा नहीं हो रहा है, इसीलिए भूख हड़ताल कर रहे हैं। किसी भी घर पर खीर बने, पता नहीं उस चोर को कैसे पता चल जाता है और वो आकर पूरी खीर खा लेता है। खीर खाए हुए हमें छह महीने हो गए हैं सर। कहा, कल तो काजू किशमिश डालकर स्वादिष्ट खीर बनाई थी, क्योंकि मेरे पति को खिलवाकर बाद में नेकलेस की मांग करूंगी सोची थी, लेकिन वो गधा चोर आकर सारा खीर खाकर किया धरे पे पानी फेर गया। उसकी वजह से मेरा नेकलेस मेरे हाथ से चला गया, कमीना कहीं का। यूं डांटने लगी। एसआई
आप सब शांत हो जाइए। खीर के बारे में ज्यादा बात करने से मुझे मुंह में पानी आ रहा है। परसों मैंने अपनी पत्नी से जो स्पेशल खीर बनवाया था उसे भी उस चोर ने खा लिया। सोचो मेरा क्या हाल है। ठीक है ठीक है, जैसे मैं कहूं वैसे कीजिए, वो जरूर पकड़ा जाएगा।
यूं उन्हें अपना प्लान बताया। ये सब वहीं पर खड़ा गुरुनाथ एसआई आखिर क्या कह रहा है ये सुनने की कोशिश कर रहा था। एसआई
आप सब एक काम कीजिए, जब भी आप खीर बनाएंगे तो उसके नीचे धीमी आंच लगाकर छोड़ दीजिए। तब जब वो चोर आकर उसका हाथ डालेगा तो हाथ जलते ही वो जोर से चिल्लाने लगेगा। बस फिर वो हमारे हाथ लग जाएगा।
कहा। वो सुनकर सारी औरतें खुशी से ताली मारने लगी।
गुरुनाथ।
कैसे पुलिस वाले हो तुम रे वेस्ट फेलो, चुपचाप बोलने वाली बात को you public में बोल रहे हो। मेरा हाथ जलने वाला है, ध्यान रहे, ये पहले ही बताने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया।
सोचा। फिर एक घर पे एक औरत फेविकॉल बर्तन में डालकर उस पर काजू किशमिश डाली। घर पर एसआई की पत्नी, आपका प्लान क्या है जी, कुछ समझ नहीं आ रहा है, वो kheer chor कैसे मिलेगा? पूछी।
अरे पगली, वो जो भी है इसी गांव का है। कल जानबूझकर सबके सामने खीर के नीचे आँच गर्म करने के लिए कहा, वो सुनकर वो होशियार हो जाएगा। फिर बाद में सारी औरतों को ऐसे फेविकोल से खीर बनाने के लिए कहा। ये बात उसे नहीं पता ना तो जरूर पकड़ा जाएगा।
कहा। फिर गुरुनाथ चुपचाप एक घर में घुसा। वहां खीर के नीचे रखे आग को हवा मारकर बुझा दिया। खीर के ऊपर भी पंखे से हवा मारने लगा।
तुम्हें क्या लगा मैं मूर्ख हूँ? ये देखो, अब पूरा खीर ठंडा हो गया होगा, अब इसे खा जाना ही मेरा काम है।
सोचकर एक हाथ को उसमें डाला। बस उसका हाथ उसी में चिपक गया। हाथ ऊपर उठाते ही हाथ के साथ साथ वो बर्तन भी ऊपर आ गया।
हे भगवान, ये क्या, मेरा हाथ चिपक गया रे बर्तन में।
यूं चिल्लाते हुए घर के बाहर आया। बस एसआई और सारी औरतें भागते हुए वहां पहुंची। फिर उसे पकड़कर खूब पीटे, फिर उसे जेल में डाल दिए।